क्या आपने कभी घर देखा है? अगर आप घर पर ध्यान दें तो पाएंगे बहुत सारे ईंट साथ मिलकर उस घर को बनाते हैं। इसी प्रकार धरती के सारे जीव जंतु छोटे छोटे खानों से मिलकर बने हैं, जिन्हें कहा जाता है कोशिकाएं। कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने 1665 में की थी। वह पेड़ की छाल से एक कॉर्क के पतले टुकड़े का अध्ययन कर रहे थे। जब उन्होंने एक स्वनिर्मित सूक्ष्मदर्शी से कॉर्क के टुकड़े को देखा तो उन्हें मधुमक्खी के छत्ते जैसी संरचना दिखी और लैटिन शब्द कोशिका का संदर्भ लेकर, जिसका अर्थ छोटा कमरा होता है, उन्होंने इसे नाम दिया। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। चलिए अब हम कोशिका देखते हैं। प्याज की झिल्ली लीजिए। अब सूक्ष्मदर्शी लीजिए। सूक्ष्मदर्शी ऐसा यंत्र है जिसे सूक्ष्म वस्तु देखने के लिए उपयोग में लाया जाता है। अब सूक्ष्मदर्शी की सहायता से हम प्याज की झिल्ली की स्लाइड को देखेंगे। तो हमने क्या देखा? हमने देखा कि कुछ छोटी संरचनाएं हैं जो एक समान है और उनके आकार से इनका कोई संबंध नहीं है। इन्हीं संरचनाओं को कोशिका कहते हैं। और हमने यह भी पढ़ा है कि सभी जीव जंतु कोशिकाओं से बने होते हैं। क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि हमने और रॉबर्ट हुक ने कोशिका को देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग क्यों किया? वीडियो को रोक दें और अपने दोस्तों के साथ चर्चा करें। चूंकि अधिकांश कोशिकाएं आकार में छोटी होती है, इसलिए हमें और रॉबर्ट हुक को उन्हें देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी का उपयोग करना पड़ा। उदाहरण के तौर पर यदि हम नग्न आंखों से अपना हाथ देखते हैं तो हम किसी भी कोशिका को नहीं देख पाएंगे। जिस प्रकार कोई घर काफी ईंटों से मिलकर बना होता है, इसी प्रकार प्रत्येक जीव जंतु कोशिका से मिलकर बने होते हैं, जो जीवन की मूलभूत इकाई है। कृपया इसे कॉपी में नोट कर लें।